Good morning India, welcome to Dharm study. संकल्प हमारा भविष्य आपका कि आज के महत्वपूर्ण एपिसोड में आज आप जैव प्रक्रम पोषण से महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, जो कि polytechnic entrance exam D pharma के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी वीडियोस देख सकते हैं। इन्हीं सब शब्दों के साथ आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए मैं प्रथम क्वेश्चन की ओर बढ़ रहा हूँ। प्रथम क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सही विधि प्रकार से स्वपोषण की विधि है? नोट कीजिएगा, प्रश्न को रिवाइज करते हैं। निम्न में से कौन सी सही विधि प्रकार से स्वपोषण की विधि है? ए ऑप्शन अपने हाथों से भोजन पकाना व खाना, बी ऑप्शन हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण, सी ऑप्शन अमरबेल का परजीवी पोषण, डी ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। पाँच सेकंड का समय मैं दे रहा हूँ, सभी लोग उत्तर बताने बताएं। तो बी ऑप्शन आपका सही होगा, हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण, बिल्कुल सही उत्तर होगा। निम्न में से कौन सी सही विधि प्रकार से स्वपोषण की विधि है? तो हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण। नोट है इस प्रश्न का, हरे पौधों में सी ओ टू या व एच टू का ओ का प्रयोग करके प्रकाश तथा पर्णहरिम की उपस्थिति में उन्हें भोज्य पदार्थ का स्वयं निर्माण करते हैं। यह क्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है, जो कि स्वपोषण की वास्तविक विधि है। जानकारी के लिए बता दूं कि वीडियो वन में आप लोगों को कुछ प्रश्न इसमें के पढ़ाए गए हैं और ये वीडियो टू है, वीडियो टू है और वीडियो टू में आपको टॉप फिफ्टी प्रश्न मिलेंगे। इस वीडियो में आपको पचास प्रश्न मिलेंगे, इसीलिए पोषण का वीडियो सेकंड है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। प्रत्येक जबड़े में अग्रवर्णकों की संख्या होती है। Polytechnic दो हज़ार अट्ठारह डी फार्मा, एक जोड़ी, दो जोड़ी, तीन जोड़ी, सी ऑप्शन, चौथा है चार जोड़ी। तो ध्यान दीजिएगा तीन जोड़ी आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा, तीन जोड़ी। प्रत्येक जबड़े में अग्रचर्वणकों की संख्या कितनी होती है? तीन जोड़ी। नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट प्रकार प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया में मुक्त ओ टू का स्रोत होता है। Polytechnic दो हज़ार बारह का प्रश्न। ध्यान दीजिएगा, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन गैस निकलती है। उससे पहले का प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया में मुक्त O2 का स्रोत होता है।
तो मुक्त O2 का स्रोत होता है जल। प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया में मुक्त O2 का स्रोत जल है, नोट कर सकते हैं यहाँ पर। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन गैस निकलती है, polytechnic 2016। कार्बन डाइऑक्साइड, जल, वायु, हरिम के विघटन से। और नोट, प्रकाश संश्लेषण अपक्रिया में मुक्त O2 का स्रोत जल है, नोट कर सकते हैं आप लोग। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन गैस निकलती है किससे? जल से। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में O2 gas के रूप में मुक्त होकर किस संरचना से बाहर निकलती है? ए ऑप्शन रंध्र, बी ऑप्शन वातरंध्र, बी सी ऑप्शन बाह्य त्वचा, डी ऑप्शन बलकुट। तो ध्यान दीजिएगा, ए ऑप्शन आपका सही होगा रंध्र। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में O2 gas के रूप में मुक्त होकर रंध्र द्वारा बाहर निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रकाश की उपस्थिति में एडीपी में एटीपी निर्माण की प्रक्रिया को कहते हैं। ए ऑप्शन है ऑक्सीकृत फास्फोरिलेशन, बी ऑप्शन है फोटोफास्फोरिलेशन, सी ऑप्शन है फास्फोरिलेशन, डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी ऑप्शन आपका सही होगा, फोटोफास्फोरिलेशन। नोट है, प्रकाश की उपस्थिति में एटीपी से एडीपी से एटीपी निर्माण की प्रक्रिया फोटोफास्फोरिलेशन कहते हैं। नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। हरित लवक के स्ट्रोमा में कौन सी क्रिया होती है? polytechnic 2016 का प्रश्न है। ए ऑप्शन है प्रकाशिक अपक्रिया, बी ऑप्शन अप्रकाशिक अपक्रिया, सी ऑप्शन दोनों ए बी, डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सात, तो सी ऑप्शन आपका सही होगा, ध्यान दीजिएगा, डी ऑप्शन आपका सही होगा दोनों। हरित लवक के स्ट्रोमा में प्रकाश की अनुपस्थिति में, में अप्रकाशित अभिक्रिया जिसे कैल्विन चक्र कहते हैं संपन्न होती है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। प्रकाश संश्लेषण क्रिया का अंतिम उत्पाद होता है या है क्या है? प्रोटीन है, वसा है, मंड है, खनिज है। क्वेश्चन नंबर आठ, तो मंड, सी ऑप्शन आपका सही होगा। प्रकाश संश्लेषण क्रिया के अंत में ग्लूकोम, ग्लूकोज, O2 और H2O का निर्माण होता है, जो पादपों की कोशिकाओं में मंड में परिवर्तित होकर विशेष संचय केंद्रों में संचित हो जाता है। नेक्स्ट, पादपों में वायु प्रदूषण को कम करने वाली, ध्यान दीजिएगा, कम करने की, की प्रक्रिया है। polytechnic 2015 का प्रश्न। ए ऑप्शन है जड़ में, बी ऑप्शन पत्ती में, सी ऑप्शन तने में, डी ऑप्शन फूल में। क्वेश्चन नंबर नाइन, पत्ती में, नोट कर सकते हैं आप लोग। मुख्यतः पादपों की पत्तियों प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट, पादपों में वायु प्रदूषण कम करने वाली प्रक्रिया है। ए ऑप्शन श्वसन, बी ऑप्शन प्रकाश संश्लेषण, सी ऑप्शन वाष्पोत्सर्जन, डी ऑप्शन प्रोटीन। तो ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर दस, तो प्रकाश संश्लेषण, बी ऑप्शन आपका सही होगा। प्रकाश संश्लेषण द्वारा वायुमंडल का शुद्धिकरण अर्थात ऑक्सीजन की मुक्त CO2 का स्थिरीकरण होता है। यह अतः यह प्रदूषण में कमी लाने की वाली एक प्रक्रिया है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में CO2 की आवश्यकता दर्शाने के लिए किए गए प्रयोग में प्रयुक्त क्षार कौन सा है? A option K O H, B option C O H का whole twice, C option M G O H का whole twice, D option H two S O four. Question number ग्यारह, तो के ओ एच, के ओ एच क्या है इसको आप लोग को बताना है कि देखते हैं कितने लोगों को मालूम है। आंसर में लिखिएगा बिना प्रश्न के रूप में। कल्पना सिंह का बराबर क्वेश्चन अपडेट करती हैं, उनका आभार। प्रदीप ऑनलाइन सेंटर आप भी प्रयास करते हैं और सभी स्टूडेंट भी लिखा करें कमेंट बॉक्स में। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में CO2 की आवश्यकता दर्शाने के लिए किए गए प्रयोग में प्रयुक्त क्षार के ओ एच होता है। क्षार है, ध्यान दीजिएगा। आहार नाल के पेशीय संकुचन को क्या कहते हैं? Polytechnic 2014 का प्रश्न। ए ऑप्शन पाचन, बी ऑप्शन क्रमांकुचन, सी ऑप्शन परिसंचरण, डी ऑप्शन अवशोषण। तो क्वेश्चन नंबर बारह क्रमांकुचन, बी ऑप्शन आपका सही होगा। आहार नाल, नाल के पेशीय संकुचन को क्रमांकुचन कहते हैं। भोजन को आहार नाल में आगे बढ़ाने के लिए क्रमांकुचन गति की ही सबसे महत्वपूर्ण क्रिया होती है। कौन सी गति? क्रमांकुचन। नेक्स्ट, मानव में मुख गुहा का वह भाग जो कि इसे श्वसन मार्ग से अलग करता है कहलाता है, क्या कहलाता है? क्वेश्चन नंबर तेरह तालु कहलाता है, सी ऑप्शन। मानव में मुख गुहा की छत अर्थात तालु मुख गुहिका को श्वसन मार्ग से अलग करती है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। यकृत स्रावित करता Polytechnic 2018 का प्रश्न है। लार, अग्नाशय रस, जठर, पित्तरस। क्वेश्चन नंबर चौदह, तो पित्तरस आपका बिल्कुल सही हुआ। यकृत से पित्तरस का स्राव होता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट, मनुष्य में लाल ग्रंथियों की संख्या होती है Polytechnic चौदह, तेरह, बारह, दस, छः, पाँच। तो ध्यान दे सकते दे सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। तो दो जोड़ी, तीन जोड़ी, चार जोड़ी, पांच जोड़ी, तो, तो यहाँ पर तीन जोड़ी हो गया। लाल ग्रंथियों की संख्या तीन जोड़ी। मनुष्य में तीन जोड़ी लाल ग्रंथियाँ होती हैं। कौन कौन से? कर्णपूर्ण, अधोहनु और अधोजिह्वा पाई जाती है। इसको नोट कर सकते हैं आप लोग, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट, ग्रास नली द्वार पर लटकी हुई पत्ती के समान उपस्थित माय रचना कहलाती है। Polytechnic 2014 और 11 का यह प्रश्न है, तो ध्यान दीजिएगा। एपीफेरिंग्स और घाटी ढापन, बी और एल बियोलाई और श्लेष्मावरण, तो आपका बी ऑप्शन आपका सही होगा। ध्यान दीजिएगा, ग्रास नली, नली द्वार पर पत्ती के समान लटकी हुई उपस्थित की बनी संरचना पाई जाती है जो घाटी ढापन कहलाती है।
नोट कर सकते हैं आप लोग। आहार नाल से की आकार की संरचना होती है। Polytechnic 2016-15 में पूछा, अमाशय, ग्रहणी, ग्रसनी और क्रीम रूप परिशेषका। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, ग्रहणी। ग्रहणी जो है आप आहार नाल के सी के आकार की संरचना ग्रहणी कहलाती है, नोट कर लीजिएगा। यह क्षुद्रांत का प्रारंभिक भाग है, इसकी लंबाई 25 सेंटीमीटर होती है, नोट कर लीजिएगा। आहार नाल की लंबाई कितनी होती है? हम्म, ग्रहणी की 25 सेंटीमीटर, नोट कर सकते हैं। मनुष्य में दूध के दांतों की संख्या होती है कितनी होती है? मनुष्य के दांतों की, मनुष्य में दूध की दांतों की संख्या 20। नोट में देख, देख लीजिए, शिशुओं में दूध के दांत 20 होते हैं, नोट कर लीजिएगा शिशु में। और इसमें मुख्यतः अग्रवर्णक दांत नहीं पाए जाते, नोट कर लीजिएगा इसको। क्रीम रूप परिशेषिका डॉट डॉट का भाग है, Polytechnic 15 13 18 जठर रस कहलाता है। तो इसको आप लोग नोट कर सकते हैं, इसमें ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। हम्म, इसको आप लोगों को बताना है, इसको आप लोगों को ये प्रश्न बताना है। बड़ी आंत में प्रथम देखते हैं कितने लोग इसको सही बताते हैं। इसका नोट मैं पढ़ देता हूँ। बड़ी आंत में प्रथम भाग सीकम से 7 से 10 सेंटीमीटर लंबी क्रीमरूप परिशेषिका जुड़ी रहती है, जो शाकाहारी जंतुओं में जटिल शर्करा सेलुलोज के पाचन में सहायता करती है, परंतु मनुष्य में स्वशोषी अंग की तरह उपस्थित होती है। तो ध्यान दीजिएगा, क्रीम रूप परिशेषिका का भाग है, इसको ऑप्शन में आपको बताना है, और वहाँ से जठर रस भी निकलता है, आप लोगों को बताना है। देखते हैं किसका सही होता है। ये बिनर प्रश्न है, आसान है, अच्छा प्रश्न है। जठर रस निकलता है, जठर रस निकल, निकलता है, आप लोग बताइएगा। जठर रस निकलता है, 2018 और 16 में प्रश्न है। जठर रस निकलता है अग्नाशय भित्ति से, क्षुद्रांत भित्ति से, अमाशय भित्ति से, यकृत भित्ति से। तो ध्यान दीजिएगा आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा अमाशय भित्ति, सी ऑप्शन आपका सही होगा। ध्यान दीजिएगा अमाशय में स्थित अमाशय भित्ति पर स्थित जठर ग्रंथियों से जठर रस का स्रावण होता है, नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट, निम्न में कौन सी एक ग्रंथ जठर नहीं है? तो ध्यान दीजिएगा अमाशय भित्ति से पायरोलिक ग्रंथ और सी ऑप्शन फांडिक ग्रंथ और डी ऑप्शन लाल ग्रंथ। तो ध्यान दीजिएगा लाल ग्रंथ जठर ग्रंथ नहीं है, जबकि कार्डियक ग्रंथ, पायरोलिक ग्रंथ और फंडिक ग्रंथ जठर ग्रंथियां होती हैं, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 21 नोट कर लीजिए सभी लोग, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मनुष्य के शरीर में कौन सी सबसे बड़ी ग्रंथि है? ए ऑप्शन अग्नाशय, बी ऑप्शन यकृत, सी ऑप्शन पीयूष, डी ऑप्शन थायराइड। तो ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर 22, नोट कर लीजिएगा, सबसे बड़ी ग्रंथि यहाँ पर यकृत होगा। शरीर के सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है और इसका भार लगभग 1.5 किलोग्राम होता है। नोट कर लीजिएगा। पित्त रस का निर्माण होता है, पित्त रस का निर्माण होता है पित्ताशय में, बी ऑप्शन यकृत में, सी ऑप्शन अग्नाशय में, डी ऑप्शन वृषण में। क्वेश्चन नंबर तेईस यकृत में, नोट कर लीजिएगा, बी ऑप्शन आपका सही होगा। पित्त रस का निर्माण यकृत में होता है, इसका संचय पित्ताशय में होता है। नेक्स्ट, आंतीय रस का स्रावण होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, सीकम द्वारा, ए ऑप्शन, बी ऑप्शन है पाइलोरिक ग्रंथियों द्वारा, सी ऑप्शन है लिवर हुकन की दरारों द्वारा, डी ऑप्शन है ब्रुनर ग्रंथियों द्वारा। तो ध्यान ध्यान दीजिएगा, सीकम द्वारा, ए ऑप्शन आपका सही होगा। छोटी आंत में उपस्थित लिवर हुकन की दरारों द्वारा आंतीय रस का स्रावण होता है। श्लेष्म स्रावित करने वाली ब्रूनर ग्रंथियां भी इन दरारों में उपस्थित होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। निम्नलिखित में से मनुष्य की लार में पाया जाता Polytechnic 2010 का प्रश्न। A option ptyalin, B option लाइजो lysozyme, C option pepsin, D option है दोनों, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ए बी और दोनों, डी ऑप्शन। मनुष्य की लार में सलिवरी एमाइलेस टाइलिन जिसे कहते हैं नामक एंजाइम पाया जाता है जो मंड पर क्रिया करके शर्करा में बदल देता है। साथ ही लार में उपस्थित लाइजो लाइसोजाइम भोजन के हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करता है। नेक्स्ट, जठर रस में निम्नलिखित में से कौन नहीं पाया जाता है? A option pepsin, B option rennin, C option trypsin और डी ऑप्शन है जठर लाइपेज। क्वेश्चन नंबर 26, ट्रिप्सिन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। जठर रस में ट्रिप्सिन नहीं पाया जाता है, इसमें पेप्सिन, रेनिन, जठर लाइपेज पाए जाते हैं। ट्रिप्सिन अग्नाशय रस में पाया जाता है। नोट कर लीजिएगा, ट्रिप्सिन कहाँ पाया जाता है? अग्नाशय रस में पाया जाता है। नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट, जठर रस में उपस्थित एचसीएल का प्रमुख कार्य है। नोट कर सकते हैं आप लोग, जठर रस में उपस्थित एचसीएल का प्रमुख कार्य है। ए ऑप्शन है निष्क्रिय पेप्सिनोजन को निष्क्रिय रख करना, बी ऑप्शन भोजन के माध्य माध्यम को अम्लीय रखना, सी ऑप्शन निष्क्रिय प्रोरेनिन को सक्रिय करना, डी ऑप्शन उपरोक्त में से सभी। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, उपरोक्त में से सभी। जठर रस में उपस्थित एचसीएल का प्रमुख कार्य आमाशय में पहुंचे भोजन को अम्लीय बनाने के अतिरिक्त पेप्सिन और रेनिन एंजाइमों को निष्क्रिय संरचनाओं को सक्रिय करना होता है। नेक्स्ट, मनुष्य में प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम किसमें होता है? ए ऑप्शन मुख गुहा में, बी ऑप्शन ग्रास नली में, सी ऑप्शन आमाशय में, डी ऑप्शन आंत में।
तो ध्यान दीजिएगा, सी ऑप्शन आपका सही होगा, अमाशय में। मनुष्य सर्वप्रथम अमाशय में पेप्सिन एंजाइम द्वारा प्रोटीन का पाचन होता है, पेप्सिन एंजाइम नोट कर सकते हैं आप लोग। रेनिन का स्राव कहाँ होता है? Polytechnic 2010 का प्रश्न है। लार ग्रंथियों से, बी ऑप्शन अग्नाशय से, सी ऑप्शन जठर ग्रंथियों से, डी ऑप्शन ये सभी। नोट है इसमें रेनिन का स्राव जठर ग्रंथियों से होता है। ये दुग्ध प्रोटीन कैसीन का पाचन करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस का यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही होगा, जठर ग्रंथियों से। नेक्स्ट, पित्तरस का की रासायनिक प्रक्रिया प्रकृति क्या होती है? ए ऑप्शन अम्लीय, बी ऑप्शन क्षारीय, सी ऑप्शन जलीय, डी ऑप्शन उदासीन। क्वेश्चन नंबर थर्टी, तो क्षारीय आपका। पित्तरस की रासायनिक प्रकृति क्या होती है? क्षारीय। पित्तरस का पीएच मान 7.7 होने के कारण यह क्षारीय होता है। नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट, ट्रिप्सिन डॉट डॉट पाचन में सहायता करता है, किसके? प्रोटीन के। ट्रिप्सिन प्रोटीन, प्रोटीन पाचन में सहायता करता है या प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं एवं पेप्टो श्रृंखलाओं में विखंडित करता है। नोट कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। एमाइलेज एंजाइम क्रिया करता है, Polytechnic 2012 का प्रश्न है। ए ऑप्शन प्रोटीन पर, बी ऑप्शन कार्बोहाइड्रेट पर, सी ऑप्शन वसों पर, डी ऑप्शन है लवणों पर। तो क्वेश्चन नंबर 32, तो कार्बोहाइड्रेट्स पर नोट कर सकते हैं आप। एमाइलेज एंजाइम कार्बोहाइड्रेट पर क्रिया करता है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। एस्टिएसिन एंजाइम क्रिया करता है, Polytechnic 2014 का प्रश्न है। प्रोटीन पर, बी ऑप्शन स्टार्च पर, सी ऑप्शन वसा पर, डी ऑप्शन लवणों पर। नोट यहाँ पर देख सकते हैं, एस्टिएसिन एंजाइम वसा पर क्रिया करता है या अग्नाशयी रस में पाया जाता है। नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। अग्नाशय रस किसके पाचन में सहायता करता है या सहायक होता है? Polytechnic 2011 का प्रश्न। ए ऑप्शन प्रोटीन के, बी ऑप्शन प्रोटीन और वसा के, सी ऑप्शन प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट के, डी ऑप्शन ये सभी के। क्वेश्चन नंबर 34, तो ध्यान दीजिएगा ये सभी, सभी के पाचन में सहायक होता है। प्रोटीन अग्नाशय रस प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट वसा के पाचन में सहायक होता है, सभी के सहायक होता है। डी ऑप्शन आपका सही होगा। यह एंजाइम जो अर्थात वह एंजाइम जो सुक्रोज को ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में बदलता है। ए ऑप्शन है सुक्रोज सुक्रेज, बी ऑप्शन है लैक्टेज, सी ऑप्शन है लाइपेज, डी ऑप्शन नॉन नास्टेज। तो नोट है सुक्रेज एंजाइम सुक्रोज ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में बदलता है। तो आपका यहाँ पर सुक्रोज सही, ए ऑप्शन आपका सही होगा। नोट कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट, रसांकुरों में वसा अम्ल, वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल का अवशोषण किसके द्वारा किया जाता है?
ए ऑप्शन रुधिर वाहिनियों द्वारा, बी ऑप्शन अक्षारीय वाहिनियों द्वारा, सी ऑप्शन है दोनों, ए बी दोनों, डी ऑप्शन रसांकुरों में वसा का अवशोषण नहीं होता। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, आक्षीर वाहिनियों द्वारा, बी ऑप्शन आपका सही होगा। रसांकुरों के मध्य भाग में अक्षीर वाहिनियों या लैक्टियल्स नामक लसिका कोशिका होती है। इसी कोशिका द्वारा वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल का अवशोषण होता है। नेक्स्ट प्रश्न चलते, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है समस्त जीवों में, समस्त पादपों में, सी ऑप्शन है समस्त हरे पादपों में, डी ऑप्शन है दोनों में, बी व सी दोनों में। समस्त पादपों में, समस्त हरे पादपों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया या क्रिया होती है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषणी अंग है, क्यों है और क्यों है, क्यों मतलब क्योंकि हरित लवक, पत्ती, रंध्र, जड़। ध्यान दीजिएगा, तो जानते हैं निम्नलिखित प्रकाश संश्लेषी अंग है क्योंकि, क्योंकि का तात्पर्य नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषी अंग है, तो इसमें आप देख सकते हैं हरित लवक, पत्ती, रंध्र, जड़। तो इसमें आप देख सकते हैं जड़ आपका डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, केल्विन चक्र को सी थ्री चक्र भी कहते हैं क्योंकि इसमें क्या होता है, इस चक्र के प्रथम अस्थायी यौगिक में तीन कार्बन अणु होते हैं, तीन कार्बन अणु होते हैं। इस चक्र के प्रथम अस्थायी यौगिक में तीन कार्बन अणु होते हैं। सी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, सोलेराइजेशन क्या है? सोलेराइजेशन क्या है? सोलेराइजेशन क्या है? ए ऑप्शन कम प्रकाश में पर्णहरिम का नष्ट होना, बी ऑप्शन है तीव्र प्रकाश में पर्णहरिम का बढ़ जाना, सी ऑप्शन तीव्र प्रकाश में पर्णहरिम का नष्ट होना, डी ऑप्शन है कम प्रकाश में पर्णहरिम का बढ़ जाना। तो आपका डी ऑप्शन सही होगा, कम प्रकाश में पर्णहरिम का बढ़ जाना। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं, भोजन की आवश्यकता क्यों होती है? ऊर्जा के लिए, बी ऑप्शन रोगों की रक्षा, रोगों से रक्षा के लिए, सी ऑप्शन शरीर की वृद्धि के लिए, डी ऑप्शन ये सभी। तो बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन आपका सही होगा। मानव दांत किस प्रकार के होते हैं? गर्तदंती, विषमदंती, द्विबारदंती, ये सभी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो ये सभी आपका डी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। पित्त, ध्यान दीजिएगा, निम्न में से कौन मनुष्य का आमाशय का भाग नहीं है? कार्डिक भाग, ग्रसनी, पाइलोरिक भाग और डी ऑप्शन है फंडिक भाग। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, तो ग्रसनी, बी ऑप्शन आपका सही होगा। बड़ी आंत के किस भाग को चार खंडों में विभाजित कर सकते हैं?
तो ध्यान दीजिएगा, सीकम या उंडुक, और बी ऑप्शन है कोलन, सी ऑप्शन है रेक्टस या मलाशय, डी ऑप्शन है एनल कैनाल या गुदानाल। तो कोलन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। जठर ग्रंथियां आहार नाल के किस भाग में उपस्थित होती हैं? ए ऑप्शन है मुख गुहिका में, बी ऑप्शन ग्रसनी में, सी ऑप्शन ग्रहणी में, डी ऑप्शन अमाशय में। क्वेश्चन नंबर 45, तो आपका अमाशय, डी ऑप्शन आपका सही होगा। पक्षियों में अंतर्ग्रहण किस प्रकार होता है? ए ऑप्शन स्पर्शक द्वारा, बी ऑप्शन चोंच द्वारा, सी ऑप्शन द्विशाखिक जिह्वा द्वारा, डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 46, तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अंतर्ग्रहण किस द्वारा, किस प्रकार होता है? चोंच के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। आहार नाल के किस भाग में मंड का पाचन होता है? ए ऑप्शन मुख गुहिका, बी ऑप्शन छोटी आंत, सी ऑप्शन बड़ी आंत, डी ऑप्शन ग्रास नली। क्वेश्चन नंबर 46, 47, तो मुख गुहिका नोट कर सकते हैं आप। वसा का आंशिक पाचन आहार नाल के किस भाग में होता है? क्वेश्चन नंबर 48, तो आपका ए ऑप्शन अमाशय में, मुख में भी ऑप्शन में दिया है, ग्रास नली में दिया है, आंत में दिया, तो आपका अमाशय में। वसा का आंशिक पाचन आहार नाल के किस भाग में होता है? अमाशय में। नोट कर लीजिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। 49 प्रश्न की ओर चलते हैं, यकृत द्वा-, द्वारा क्या स्रावित होता है? ए ऑप्शन लार, बी ऑप्शन जठर रस, सी ऑप्शन पित्त रस, डी ऑप्शन है अग्नाशय रस। क्वेश्चन नंबर 49, तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा पित्त रस। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। स्वांगीकरण के पश्चात अप्रत्यक्ष रूप से एमिनो अम्ल का मानव शरीर में किस कार्य में उपयोग होता है? ए ऑप्शन कोशिकाओं की मरम्मत, बी ऑप्शन नई कोशिकाओं का निर्माण, सी ऑप्शन कोशिकाओं एवं शरीर में वृद्धि, डी ऑप्शन उपरोक्त में से सभी। तो ध्यान दीजिएगा उपरोक्त में से सभी। इस तरीके से आप लोगों ने आज टॉप 50 प्रश्न देखे और सभी 50 प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। पोषण से ये प्रश्न अक्सर बने हैं polytechnic डी फार्मा में, और ऐसी स्थिति में आप लोग पूरा इसको मनोयोग से पढ़िएगा। वीडियो को देखने के बाद आप लोग thanks स्वरूप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्वेश्चन अच्छे लगे, और जो क्वेश्चन पूछा, अ, गया है उसका भी उत्तर दीजिएगा। एक क्वेश्चन मैं और पूछ रहा हूँ, क्वेश्चन है रक्त का थक्का किस विटामिन की उपस्थिति के कारण जमता है? इसका उत्तर आप लोग बताइएगा। रक्त का थक्का किस विटामिन की उपस्थिति के कारण जमता है? यदि वो विटामिन न रहे तो रक्त थक्का नहीं बनेगा। आपको उत्तर कमेंट बॉक्स में देना है। एक प्रश्न मैंने और पूछा है, उसका भी उत्तर आप लोग बताइएगा। तो देखते हैं कितने लोग कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर देते हैं। साथ ही साथ यदि आपको पीडीएफ प्राप्त करना है, इसका आंसर का पीडीएफ आपको लेना है, तो आप टेलीग्राम चैनल का जो लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर आप प्राप्त कर सकते हैं। इन्हीं सब शब्दों के साथ आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए, जो लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको आने वाले समय में और भी अच्छे कंटेंट मिलेंगे और कई वीडियो मिलेंगे। इन्हीं सब शब्दों के साथ नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद, जय युवा।